Hey guys welcome back to my channel exam लोक। तो फ्रेंड्स मैं लेकर आया हूँ Android का दूसरा वीडियो जो कि सीएस और IT branch वालों के लिए है। और चलिए शुरू करते हैं। इसके पहले एक वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, वो आपको Android प्लेलिस्ट में मिल जाएगा या आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। तो दोस्तों, मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा आप सभी से कि आप लोग वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें जो लोग नए हैं, और सारे ग्रुप में ये वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि सभी लोग की हेल्प हो सके। तो चलिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे जो कि प्रीवियस ईयर के हैं। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं, Android ऑपरेटिंग सिस्टम से आप क्या समझते हैं? तो देखिए, समझने का प्रयास करिएगा। Android एक ओपन सोर्स और लिनक्स बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम है जो पहले कैमरा डिवाइस के लिए डिज़ाइन किया गया था, लेकिन बाद में उसे यह एक ओपन सोर्स छोटी डिवाइस के लिए डिज़ाइन किया गया, जैसे स्मार्टफोन, टैबलेट, कंप्यूटर आदि। जब Android मार्केट में आया तो उसे एक इस स्टार्टअप कंपनी ने डेवलप किया था जिसका नाम था open handset alliance, O H A. देखिए, ओपन हैंडसेट अलायंस ने पहले लॉन्च किया था इसको
और बाद में इस कंपनी को गूगल ने लीड किया, ठीक है, मतलब गूगल ने ख़रीद लिया। देखिए, अगस्त 2005 में गूगल ने 50 मिलियन डॉलर में Android को ख़रीद लिया था। अब Android गूगल के प्रोडक्ट के नाम से जाना जाता है, ठीक है। Android लिनक्स फाउंडेशन पर आधारित है, इसलिए हम इसे लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम भी कहते हैं। Android एक फ्रेमवर्क प्रदान करता है जिसका इस्तेमाल करके हम एक अच्छी एप्लीकेशंस डेवलप कर सकते हैं, मीन्स अच्छा ऐप बना सकते हैं, ठीक है। और मैं पहले ही आपको क्लियर कर दूं कि Android है जो ऑपरेटिंग सिस्टम है, ये कोई ऐप नहीं है, ठीक है। इसकी हेल्प से ऐप्स बनाए जाते हैं, ठीक है। तो देखिए, Android एक फ्रेमवर्क प्रदान करता है जिसका इस्तेमाल करके हम एक अच्छी एप्लीकेशन डेवलप कर सकते हैं। यह application e commerce applications, gaming, e learning कोई भी हो सकती है, ठीक है। इन एप्लीकेशंस को डेवलप करने के लिए जावा लैंग्वेज इन्वायरमेंट का इस्तेमाल किया जाता है। Android एक हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का कनेक्शन कहलाता है। इसकी लाइब्रेरी का इस्तेमाल करके एप्लीकेशंस डेवलप की जाती हैं और इन्हें स्मार्टफोन या टैबलेट पर डेवलप डिप्लॉय किया जाता है। हम सभी देखते हैं कि जो Android होता है वो हमारा फ़ोन होता है। सभी लोग Android यूज़ करते हैं, Android फ़ोन, कुछ लोग एप्पल यूज़ करते हैं, एप्पल अलग है, आईफोन, ठीक है, Android हम लोग यूज़ करते हैं। और अब चलिए सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, Android के कुछ प्रमुख लाभों का वर्णन कीजिए, ठीक है। तो Android एक Linux based open source operating system है जिसे कोई भी डेवलप कर सकता है, ठीक है, क्योंकि ये ओपन सोर्स है, इसकी कोड आसानी से हमें इंटरनेट पे या गूगल पे मिल जाएंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं पॉइंट्स इसके कुछ। Android एप्लीकेशंस को गूगल प्ले स्टोर पर स्टोर किया जाता है और वहाँ से डाउनलोड करके कोई भी स्टोर कर सकता है, ठीक है। हम सभी जानते हैं कि ऐप को हम लोग गूगल से ही, गूगल प्ले स्टोर से ही डाउनलोड कर सकते हैं आसानी से।
नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, यदि आप बैटरी बदलना चाहते हैं या मास स्टोरेज करना चाहते हैं तो Android एप्लीकेशंस में यह भी संभव है, ठीक है। जैसे स्टोरेज ऐप्स होते हैं, जैसे डेटा क्लाउड है तो इसमें हम लोग अपने डेटा को इकट्ठा करके रख सकते हैं नेट पे, ठीक है, जो हम लोग क्लाउड कंप्यूटिंग में पढ़े हैं। तो यही है ये पॉइंट में। नेक्स्ट है, Android एप्लीकेशंस गूगल सर्विसेज का यूज़ करती हैं। Android ऑपरेटिंग सिस्टम उस नोटिफिकेशन के बारे में बताता है जब आपके पास कोई नया एसएमएस या ईमेल आता है, ठीक है। Android मल्टीटास्किंग को सपोर्ट करता है, मीन्स कई सारे काम करता है। Android स्मार्टफोन्स को इंटरनेट शेयर करने के लिए राउटर की तरह भी यूज़ किया जा सकता है। हम सभी जानते हैं कि हम लोग गूगल वाईफाई हॉटस्पॉट ऑन करके आराम से नेट शेयर कर सकते हैं, तो वही बताया गया इसमें। Android से मॉडिफाइड रोम को इंस्टॉल किया जा सकता है, वही मैं क्लाउड कंप्यूटिंग जो मैंने बताया अभी वो है। और नेक्स्ट है, या टू डी और थ्री डी ग्राफिक्स को सपोर्ट करता है, ठीक है। और, और बहुत सारे लाभ हैं जो कि जैसे मल्टीटास्किंग है और सिक्योर है, सिक्योरिटी अच्छी है इसकी, और फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है। तो यही सब हैं इसके, रिलायबिलिटी है, तो यही सब इसके हैं एडवांटेज। अब चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब देखेंगे एस डी के क्या है। तो देखिए एस डी के एक कलेक्शंस होती है सॉफ्टवेयर की जिसकी इस्तेमाल एप्लीकेशंस को डेवलप करने के लिए होता है, वो भी एक स्पेसिफिक डिवाइस या ऑपरेटिंग सिस्टम में, ठीक है। उदाहरण के लिए एस डी केज़ में शामिल है Windows seven S D K, Mac O S S D K, Android S D K और आईफोन एस डी के, ठीक है। मतलब हर ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए अलग-अलग एस डी के होता है। एस डी के का फुल फॉर्म होता है सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट की किट। इसी तरह एक जे डी के होता है जिसका होता है जावा डेवलपमेंट किट, ठीक है, वो भी इसी में होता है। पहले इसको देखिए आप लोग, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट किट याद रखिएगा, शॉर्ट नोट लिखने को आता है, ठीक है। एस डी केज में टाइपिकली शामिल होते हैं एक इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट, ठीक है, जो कि सर्व करती हैं एक सेंट्रल प्रोग्रामिंग इंटरफेस के हिसाब से। इसमें थोड़ा उटपटांग लिखा हुआ है। आईडी में शामिल होते हैं एक प्रोग्रामिंग विंडो, वो भी सोर्स कोड लिखने के लिए, एक डिबगर, वो भी प्रोग्राम एरर्स को फिक्स करने के लिए, और एक विजुअल एडिटर जो कि डेवलपर्स को अलाउ करता है क्रिएट और एडिट करने के लिए प्रोग्राम को ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस, ठीक है। और आईडीज़ में शामिल होती हैं एक कंपाइलर भी जिसका इस्तेमाल होता है एप्लीकेशंस बनाने में, बनाने के लिए, वो भी सोर्स कोड फाइल्स से, ठीक है।
ज़्यादातर एस डी केज में सैंपल कोड शामिल होता है, जो कि प्रदान करता है डेवलपर्स को एग्जाम्पल प्रोग्राम्स और लाइब्रेरीज, ठीक है। ये सैम्पल्स मदद करती हैं डेवलपर्स को सीखने के लिए कि कैसे वो बिल्ड कर सके बेसिक प्रोग्राम को, वो भी एस डी के के साथ। वहीं इन्हें इनेबल्स करती हैं साथ ही ज़्यादा कॉम्प्लेक्स एप्लीकेशंस बनाने के लिए, ठीक है। ये एस डी केज इसके साथ ऑफ़र करते हैं टेक्निकल डॉक्यूमेंटेशंस, जिसमें शामिल होते हैं tutorials and F A Q S, ठीक है। तो ये था S D K, I think आपको समझ में आया होगा, कोशिश करिएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, Android के विभिन्न एप्लीकेशंस लिखें, कि मतलब Android का यूज़ हम किस में किसमें करते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर कई सारी कैटेगरीज हैं, म्यूज़िक में करते हैं, न्यूज़ में करते हैं, मल्टीमीडिया में, स्पोर्ट में, travel, business, social media, lifestyle, weather, reference, utilities, foods and drinks, books, navigation, finance. इन सभी चीज़ों के लिए हम Android का यूज़ करते हैं। जैसे कि गाना सुनने के लिए हम लोग Android फ़ोन का यूज़ करते हैं, हम लोग म्यूज़िक प्लेयर द्वारा। न्यूज़ देखने के लिए हम लोग यूट्यूब चलाते हैं, वो भी Android में होता है। बुक्स पढ़ते, पढ़ सकते हैं, ई बुक्स, ठीक है, ऑनलाइन ई बुक्स पढ़ सकते हैं। ट्रैवल कर सकते हैं, जैसे गूगल मैप हो गया। बिजनेस कर सकते हैं, ट्रेडिंग हो गया, सोशल मीडिया हम लोग इंस्टाग्राम, यूट्यूब, फेसबुक चला ही रहे हैं। तो ये सारे क्या हो गए Android के विभिन्न एप्लीकेशंस, ठीक है। और इसके बाद चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आई थिंक ये आपको बेटर समझ में आया होगा। और देखिए लास्ट है, इन्वायरमेंट सेटअप के बारे में टिप्पणी करें। तो देखिए हम लोग पहले इन्वायरमेंट सेट करना पड़ता है इसकी कोडिंग करने के लिए। तो चलिए पढ़ते हैं कैसे होगा क्या। ये इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन होगा, और अगर आप लोग इस वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, व्यूज़ अच्छे आएंगे, तो मैं इसके नेक्स्ट पार्ट में आपको इसका architecture, Android architecture, Android activity, life cycle, ये सभी क्वेश्चंस कराऊंगा जो कि हंड्रेड परसेंट कन्फर्म है आएंगे। तो चलिए पहले इसको देख लेते हैं, ठीक है। तो एक Android एप्लीकेशंस व डिवाइस के बेसिक आर्किटेक्चर के बारे में जानने के बाद अब हम बढ़ते हैं। सबसे पहले हमें Android एप्लीकेशंस को डेवलप करने से संबंधित एनवायरनमेंट को सेटअप करना होता है, क्योंकि बिना ये एनवायरनमेंट सेटअप किए हुए Android एप्लीकेशंस को सुविधाजनक तरीके से डेवलप नहीं किया जा सकता है। तो चलिए Android एप्लीकेशंस डेवलप से, डेवलपमेंट से संबंधित महत्वपूर्ण सेटअप को स्टेप बाय स्टेप विस्तार से समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं जावा एस डी के सेटअप, ठीक है। तो Android एप्लीकेशंस वास्तव में जावा एप्लीकेशंस ही होते हैं, जिन्हें जावा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आधारित सोर्स कोड के माध्यम से डिफाइन किया जाता है और फिर Android प्लेटफॉर्म आधारित कंपाइलर के माध्यम से डेल्विक बिट कोड के रूप में कंपाइल करके एक ए पी के मतलब dot A P K extension file की तरह Android पैकेज क्रिएट कर लिया जाता है। मीन्स जैसे हम लोग ऐप ऐप डाउनलोड करते हैं, उसका भी extension dot A P K file ही होता है, जो कि Android प्लेटफॉर्म पर रन होने वाला एग्जीक्यूटेबल होता है। इसलिए Android एप्लीकेशन डेवलप करते समय सबसे पहले सेटअप के लिए रूप में हमें हमारे कंप्यूटर सिस्टम पर जावा एस डी के को इंस्टॉल व सेटअप करना होता है, ताकि हम हमारे Android एप्लीकेशंस के लिए जावा क्लासेस क्रिएट कर सकें, जिन्हें Android प्लेटफॉर्म द्वारा dot A P K package file के रूप में डाल्विक बिट कोड में कंपाइल करने के लिए यूज़ किया जा सके, ठीक है। तो ये था हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन। इसके पहले मैंने एक वीडियो अपलोड किया जिसमें मैंने खुद बोर्ड पे पढ़ाया है, आपको समझाया है अच्छे से, ठीक है। अब इसका मैं नेक्स्ट पार्ट भी लाऊंगा जिसमें लाइफ साइकिल आर्किटेक्चर के बारे में बात करूंगा। तो वीडियो को शेयर कर दीजिए, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।